वेल्कम बैक फ्रेंट्स वीपिन गार्णिंग एंड ट्यूरिजम में आपका एक बार फिर से स्वागत है दोस्तो आज का हमारा सफवर है राम देवरा यानी रोनेचा जिलकुल सही सुन रहे हैं दोस्तो राम देवरा आज की जो यात्रा हम करने वाले हैं वो राम देवरा की करने वाले हैं दोस्तो पोकरण से लगबग 12 किलोमेटर आगे यानी जेसल मेर राजस्थान बाबा राम द झाल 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 हम तेया करने वाले हैं और दोस्तों रस्ते का पूरा का पूरा व्यू मैं आपके साथ शेयर करता रहूंगा यह जो जो दुकाने लगी हुए च्टाल लगी हुए उन सब का व्यू दिखाते वे आपको बाबा के मंदिर में ले जाते हुए वहां के दर्शन करवाने वाला हु तो दोस्तों यहां बाबा की जो द्वेजा है वो आप देख सकते हो लटकी हुई स्कंभे पे और सामने का दरश्चे भी दोस्तों ऐसा ही कुछ हमें नजर आ रहा है दोस्तों ज़्यादा बीड नहीं है हर साल यहां काफी ज़्यादा बीड लगती है इस साल ज्यादा नहीं है तो यह यहां का दरश्य दोस्तों देखिए यह हमारे साथी और जो प्रसाद की दुकाने हैं खिलोनों की दुकाने हैं वो दुकाने जो मेला स्टल है वो स्टार्ट हो चुका है यह देखिए दोस्तो आजू बाजू का दरश्य दिखा रहा हूँ यहां के होटल है खाना खाने के लिए दोस्तों पूरे के पूरे रस्ते पे शेड बना हुआ है जिसे की आप देख रहे थे जब से हमने रुनेचा में इंटर की है तब से ये सेड हमें उपर नजर आ रहा है तो बक्तों के चलने के लिए यहां चाया बनाएगी है काफी अच्छा द्रश्या दोस्तों यह देखिए यहां के जो बजार है वो सजे हुए हैं और हर एक दुकान में आपको खृददार दिखेगा यह देखिए दोस्तों भक्तों की काफी ज़्यादा भीड़ देखने को मिल रही हैं दोस्तों आगे से आगे जैसे हम बढ़ रहे हैं पीछे नहीं थी इतनी भीड़ बाबा के दर पे उनके जो भक्त हैं वो पहुंच रहे हैं उनके साथी हम भी यहां आएं और दोस्तों यहां की पूरी की पूरी कवरेज आपको वीपियन गार्णिंग एंड टूरिजम दिखा रहा है इससे पहले आपको गोगा मेडी की हर एक अपडेट दे रहा था अभी राम देवरा के लाइव दर्शन आपको करवाएगा और यहां भीड काफी ज्यादा बढ़ चुकिया दो झाल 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 बाबा राम देव निले गोडे वाले की समादिस्तल राम देवरा से लाइव दर्शन है दोस्तो दोस्तो मैंने आपको दर्शन करवा दिया है अभी जो यहां के बाकी यह दोस्तो यहां गोडे के स्टेचू बनाए गए हैं बाबा के और आगे डाली भाई का मंदिर है और है वो सब के सब दर्शन मैं आपको दिखाने वाला हूँ इसी वीडियो में दोस्तों मंदिर परिशर से मैं बाहर आ चुका हूँ यह यहां के जो बगजन है वो दोस्तों देखिए गुनगान करते वे बाबा के यह देखिए दोस्तों जो पीछे की दिवारे हैं काफी सुन्दर कला करती यहां की गई है मंदिर परिशर के अंदर काफी सुन्दर नह जा रहा है दोस्तो तो चलिए दोस्तो मैं आपको डाली भाई की समाधी स्तल के भी दर्शन करवा दूँ ये दोस्तो डाली भाई की समाधी स्तल आप सामने देख सकते हो और दोस्तो डाली भाई से जुड़ी कुछ वस्तुएं यहां उकलब्द है पूर्ण व्यू दिखाता हूँ डाली भाई के कंगन ये देखिए दोस्तों ये आप सामने दरश्य देख सकते हो तो दोस्तों यहां के आपने लाइव दरश्यन कर लिये हैं अब मैं आपको बाहर जो तलाब बना हुआ है वहां का दरश्य दिखा देता हूँ दोस्तों जानकारी कैसी लगी मंदिर के लाइव दरश्यन कैसे लगे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना और जो बाहर तलाब है दोस्तों उसका भी मैं आपको व्यू दिखा देता हूँ कर दोस्तों कर दो कि पो जाटती है हुआ भाट जैए यो यो